साहिद किसान मोर्चा की ओर से प्रेस कॉन्फेंस करके ग्री राज़ी मंद्री अजय मिश्रा का इस्तीफा मांगा गया मरसाथ बाचित के मुझोदे बीज़ेपी के राष्टरे सच्चु को सामवी से लोक्षवर सांसद विनोस सोनकर जी जब तक स्तीफा नहीं होगा तब तक कुछ इतकारवाही नहीं होगी देखिए इस दुखत घटना के बाद से कानून पूरी मजबूती के साथ काम कर रहा है और हमारे नेताओं ने हमाई सरकार ने इसपस्ट किया है कि जो लोग भी दोसी है वो चाहे जितने बड़े रसूक वाले हो चाहे जितने बड़े पत्पर में हो उनको बकसा नहीं जाएगा उसके बावजुद इस तरह की मांग करना निश्य तरुप से इस पूरे घटना करना को एक राजनितिक रंग दे के राजनितिक फाइदा लेने का प्रयास है राकेस टिकेट ने कहा है कि आसीश मिस्रा को रेट कार्पेट बिच्छा के आज पूलिस पूस्ताच के लिए बुला रही है जब तक ग्री राज्य मंत्री हैं जा मिस्रा तब तक पुलिस दवाओं में ही कारवाही करेगी वो लोग किसी भी प्रकार के जहाँत में स्वयम नहीं सयोग कर रहे हैं और जिस तरह से प्रेस कांफरेंस में उन लोगों ने पांच लोगों की की बात कर रहे हैं बाकी जो तीन लोग मरें क्या वो इंसान नहीं थे उनके प्रत उनके इंसानियत मानिवेता नहीं है मंत्री स्थीफा नहीं देंगे तो रेल रोका जाएगा अठार अक्टूबर को पुतला दहन के जाएगा पी-म का सी-म का ग्री मंत्री का और इसके अलावा फिर चब्विस अक्टूबर को लखनों में बड़ी महापंचायत की जाएगी जिनके रेली में तिरंगे का अपमान होता हो जिनकी रेली में राष्ट पिरोधी नारे लगते हो वो कुछ भी कर सकते हैं किसी का भी पुतला फोग सकते हैं लेकिन ये बात के मान लें कि ना तो किसान इनके साथ है ना इनके साथ जन्माना से एक क्योवल राजनेती ग्रोटी सेखने के लिए इस तरह का क्योवल प्रिपोगंडा करने का प्रयास कर रहे हैं एक आखरी सावाल अकलेश यादो ने भी प्रेस कॉन्फरेंस किया है और कहा है कि बीजेपी के लोग गाड़ी से कुछलने का काम करते हैं यह अखलेश जी से बेतर कोई नहीं जानता कि 2017 से पहले उत्तर प्रदेश में हूटर और सूटर का राज था उत्तर प्रदेश में कानून का राज अगर किसे ने स्थापित किया है तो योगी जी की सरकार है भाड़ी जंता पाड़ी की सरकार है जिनका कहना है कि पुलिस पुरी मजबूती के साथ काम कर रही है और जो भी दोशी है उसके खिलाब कारिवाई होगी के वशन का पिल के साथ अभी जास्तिवारी एबीपी गंगा दिल्ले एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी